हरि ओम नारायण हरि। आप सब लोगों का मेरे YouTube channel Maitry tarot reading में सकारात्मक रूप से हार्दिक स्वागत है। आप सब लोग स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, इसी कामना से, इसी इच्छा से रोज मैं वीडियो शुरू करती हूँ और चाहती हूँ कि आप सब लोग भी यही कामना सबके लिए करें। चलिए रीडिंग शुरू करते हैं, कार्ड्स लेते हैं। अरे दो कार्ड आ गए, फिर दो। हरि ओम नारायण हरि। आज की रीडिंग बहुत भारी पड़ने वाली है और देखते हैं कैसे चलती है, लेकिन सरसरी तौर पे जो कार्ड मुझे समझ में आ रहे हैं थोड़ी भारी पड़ने वाली है आज की रीडिंग। पहला कार्ड ये कह रहा है, पॉजिटिविटी बहुत ज्यादा नहीं है आज की रीडिंग में, अफसोस है मुझे इस बात का। देखिए, पहला कार्ड ये कह रहा है कि आप पॉजिटिव रहने की कोशिश करें, मगर इसके साथ साथ अपनी वाणी के ऊपर भी ध्यान दें। विशेष रूप से आप अपनी वाणी के ऊपर ध्यान दें। क्यों? क्योंकि आपको जो भी काम करना है वो काम टीम वर्क में करना है। आप अकेले में कार्य को नहीं कर पाएंगे, आपको एक टीम साथ में लेकर के ही काम को करना होगा। अकेले में आप कार्य नहीं कर पाएंगे। और जब टीम के साथ काम करना है तो आपको अपनी वाणी के ऊपर भी विशेष रूप से नियंत्रण रखना होगा। जहां आपने अपनी वाणी पर संयम खोया, पूरा कार्य धराशायी हो जाएगी आपकी पूरी योजना, फिर आप हाथ मलते रह जाएंगे। इसलिए अपनी टीम के साथ हार्डवर्क करते हुए, पॉजिटिव रहते हुए और वाणी को संयमित रखते हुए काम को करें। अगला कार्ड ये बता रहा है कि अभी पिछले कुछ समय से आपको किसी फील्ड में कामयाबी नहीं मिली है।
फैमिली लाइफ में भी नहीं, प्रोफेशनल लाइफ में भी नहीं, सोशली भी नहीं। आपका मन, आपका हार्ट टूटा हुआ है। आपको सफलता ना मिलने की वजह से आपका मन दुखी है, आपका मन परेशान है, आप घुटन में हैं, आप एक ओहो पोहो की स्थिति में हैं और उस वजह से आपका मन दुखी होने की वजह से, असफलता के घेरे हुए होने की वजह से आपकी वाणी भी आपका साथ नहीं दे रही है। आपकी वाणी हमेशा चिड़चिड़ी और मनचली और आपको हर जगह अपनी वाणी की वजह से असफलता भी मिल रही है, नीचा भी देखना पड़ रहा है। अगला कार्ड ये बता रहा है कि आप अपनी टूटे हुए मन और अपनी विफलताओं की वजह से इस हालत में हैं। आपको ये लग रहा है कि दूसरों ने आपकी पीठ के ऊपर छुरा घोंपा है, आप तो सही थे, दूसरे ने ऐसा कर दिया है। लेकिन कार्ड्स ये बता रहे हैं कि गलती आपकी भी है, केवल दूसरा ही गलत नहीं है। ताली दोनों हाथ से बजती है, एक हाथ से नहीं। अगर मैं 50-50 भी गलती मानूं तो आधी गलती आपकी भी हो सकती है, और अगर मैं 70-30 मानूं तो 30% गलती आपकी भी हो सकती है। तो गलती आपकी भी है। आपने भी कुछ ऐसे अनवाइजफुल डिसीजंस लिए हैं, अनथॉटफुल डिसीजंस लिए हैं जो आपको आज इस स्थिति में लाए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको उपाय बताऊं, आप अपनी उन गलतियों को स्वीकार करें, आप अपनी गलतियों को रियलाइज करें और उसके बाद उन गलतियों से तौबा करते हुए अपना आगे का रास्ता लें और उन गलतियों को दोबारा कभी ना दोहराएं, कभी ना दोहराएं। इसके बाद अगला कार्ड ये कह रहा है कि जब आप अब दोबारा अपना काम शुरू करेंगे तो संघर्ष तो उसमें भी है, फूल बिछे हुए नहीं मिलेंगे। आप सोचो कि आप उठेंगे और दोबारा काम में जुटेंगे तो आपका रेड कारपेट बिछा मिलेगा, तो ऐसा नहीं है। रास्ता अभी भी उबड़ खाबड़ है। आपको अपनी परिस्थितियों के साथ, अपने सर्कमस्टांसेस के साथ संघर्ष करना होगा।
हमेशा ही सफलता थाली में परोस के मिलती नहीं है। सफलता के लिए असफलता का स्वाद चखना पड़ता है, जो आपने चखा है, बहुत बुरे ढंग से चखा है। अब आप उठेंगे तो आपको रेड कारपेट तो नहीं मिलेगा, संघर्ष तो आपको करना पड़ेगा, जद्दोजहद करनी पड़ेगी, लड़ाई अपनी खुद लड़नी पड़ेगी। दूसरा कोई अपना लड़ाई नहीं लड़ता, अपने जीवन की लड़ाई हर इंसान को स्वयं ही लड़नी पड़ती है, खुद ही लड़नी पड़ती है। अगर इसमें आपको मेडिकल एड की जरूरत हो तो आप दवाई भी लीजिए। अगर आपको किसी मित्र की जरूरत हो जो आपके अपने बड़े क्लोज हो, उनकी हेल्प भी लीजिए, जो आपके सहृदय हो, आपकी वेल विशर हो। इसके बाद अगला कार्ड ये बता रहा है कि आपके घर में कुछ छोटा सा कोई सेलिब्रेशन होने वाला है, जिससे घर का भी माहौल बदलेगा, आपका भी मन बदलेगा, आपकी सोच भी बदलेगी, आप एक नए क्लेवर में आकर के कार्य को करेंगे भी। तो आप उसके लिए भी थोड़ा तैयार रहें, एक छोटे से सेलिब्रेशन के लिए भी। वो आप नहीं करेंगे, आपके घर में होगा, आपकी तरफ से नहीं होगा, आप उसमें शामिल होंगे। शामिल जरूर होइएगा, जरूरी है शामिल होना। इसके बाद अगला कार्ड ये बता रहा है, मैं इन दो कार्ड की इकट्ठी करूंगी रीडिंग, अकेले बताने से बात नहीं बनेगी। ये कार्ड ये बता रहा है कि आपको मालूम है कि आपकी मदद कौन कर सकते हैं। ये कार्ड ये बता रहा है, you know कि आपके हेल्पिंग हैंड कौन हो सकते हैं, आपके हेल्पर कौन हो सकते हैं, आपके सलाहकार कौन हो सकते हैं और आपको इस दलदल में से कौन निकाल सकता है, ये आप जानते हैं। इसीलिए आप डबल माइंडेड हैं, दो विचारों में झूल रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप ये सोच रहे हैं कि मैं उनसे हेल्प मांगूं या ना मांगूं, उनके पास जाऊं या ना जाऊं। आप डबल माइंडेड हैं और क्यों है वो कारण भी ये कार्ड बता रहा है। आपके डबल माइंडेड होने का कारण भी ये कार्ड बता रहा है। बता ये रहा है कि जो आपकी मदद कर सकते हैं वो आपसे थोड़े नाराज चल रहे हैं, वो आपके व्यवहार से आहत हैं।
और ये बात आप भी जान रहे हैं कि आपने उनके साथ किसी समय मिसबिहेव किया है, लेकिन इस समय वही आपकी हेल्प कर सकते हैं, ये भी आपकी अंतरात्मा जानती है। तो इसलिए आप थोड़ा डबल माइंडेड हो रहे हैं कि क्या मैं उनके पास मदद के लिए जाऊं या ना जाऊं। लेकिन मेरी आपसे राय ये है, सलाह ये है कि आप जाएं, आप जाएं, पुराने व्यवहार के लिए माफी मांगें और फ्यूचर का उनके साथ हेल्प मांगें और अपने कार्य को करें, क्योंकि उनकी हेल्प से आपका स्ट्रगल कम हो जाएगा, उनकी हेल्प से आपकी राह आसान हो जाएगी। उनसे जाइए, उनसे मिलिए, डाउन टू अर्थ होके मिलिए, अपना अहंकार त्याग के जाइए, क्योंकि स्वार्थ आपका है, हेल्प आपको लेनी है। उनसे माफी मांगिए, उनसे अपोलोजाइज करिए और अपना आगे का काम उनसे मदद लीजिए। इसके बाद ये जो कार्ड है ये कह रहा है कि आपको DIVINE Help मिलने वाली है। मतलब जो आपके मित्र हैं वो DIVINE की ही मार्गदर्शन में आपकी हेल्प करेंगे। तो DIVINE आपकी मदद कर रहे हैं, आपको सहायता मिलेगी और आप अपने इस मुसीबत वाले तूफानी जीवन से बाहर आएंगे, बाहर आएंगे और अपने कार्य को पटरी पर लाने का भरपूर आप प्रयास करेंगे और वो पटरी पर आएगा भी, क्योंकि DIVINE Help की वजह से पटरी पर आना निश्चित है। लेकिन जो संघर्ष है, जो लड़ाई है, वो तो आप ही को लड़नी है ना। तो आप जितनी मेरी आज की रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की हो उतनी लीजिए, जो रेजोनेट ना करे उसे छोड़ दीजिएगा। और अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे YouTube channel Maitry tarot reading को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साइड में जो बेल आइकन होता है उसे जरूर क्लिक कर दें ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाए। और मेरा व्हाट्सएप नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप personal reading चाहेंगे तो मेरे को वहाँ से मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मेरा वहाँ पर मौजूद है डिस्क्रिप्शन में। हरिओम नारायण हरि।